साथियों नमस्कार। राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर ने माध्यमिक शिक्षा विभाग हेतु प्राध्यापक स्कूल शिक्षा प्रतियोगी परीक्षा 2022 के अंतर्गत राजनीति विज्ञान यानी कि पॉलिटिकल साइंस विषय का अनंतिम परिणाम है वो जारी कर दिया गया है। इस परिणाम के अंदर उन्होंने दो गुना अभ्यर्थियों को पास किया है। जितनी वैकेंसी थी उसका डबल अभ्यर्थियों को पास करके उनके जो डॉक्यूमेंट्स है वेरिफिकेशन या उनकी एलिजिबिलिटी चेकिंग के लिए उनको इनवाइट किया है। इस संबंध में उन्होंने कल दिनांक चार मई को एक प्रेस नोट जारी किया गया किया गया था उनके द्वारा और उसमें जो पात्रता रखने वाले हैं, जो विस्तारित सूची में यानी कि प्रोविजनल लिस्ट में जिनका नाम है, उनको एलिजिबिलिटी चेकिंग के लिए इनवाइट किया है। और जैसा कि आप नीचे रोल नंबर की लिस्ट देख रहे हैं, ये उन्हीं अभ्यर्थियों की रोल नंबर की लिस्ट है जो दो गुना परिणाम के अंतर्गत आते हैं, यानी कि पात्रता रखते हैं, अपने जो डॉक्यूमेंट्स है उनकी जांच हेतु पात्रता रखते हैं। तो पात्रता की जांच हेतु जो विस्तारित सूची जारी की गई है, ये उन्हीं के रोल नंबर है। आप देख सकते हैं राज राजनीति विज्ञान के जो अभ्यर्थी हैं जिन्होंने दो गुना में स्थान प्राप्त किया है, ये वही सूची है। और इस सूची में जिसका रोल नंबर है वह दो गुना के अंतर्गत आ गया है, विस्तारित सूची में उसका नाम आ गया है और अब उसे अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आरपीएससी जाना पड़ेगा। यह सूची है वो चयन प्रक्रिया में भाग लेने वाले अभ्यर्थियों की अभ्यर्थिता सुनिश्चित किए जाने के क्रम में केवल दस्तावेज सत्यापन के उद्देश्य से जारी की गई है और यह चयन सूची या वरीयता सूची नहीं है। अंतिम रूप से सफल अभ्यर्थियों की सूची है वो दस्तावेज सत्यापन के पश्चात ही जारी की जाएगी। दस्तावेज सत्यापन का कार्य काउंसलिंग के माध्यम से किया जाएगा। अतः अभ्यर्थी अपना विस्तृत आवेदन पत्र भरकर काउंसलिंग के समय उपस्थित होवे। काउंसलिंग के विस्तृत कार्यक्रम के संबंध में आयोग की वेबसाइट एवं अन्य माध्यम से यथा समय पृथक से सूचित कर दिया जाएगा। आयोग द्वारा अभ्यर्थियों की जांच की पात्रता की जांच विज्ञापन की शर्तों और नियमों के अनुसार की जाएगी और पात्रता की समस्त शर्तें नियमानुसार पूर्ण नहीं करने वाले अभ्यर्थियों की पात्रता आयोग द्वारा रद्द कर दी जाएगी और पात्र पाए गए अभ्यर्थियों में से ही नियमानुसार मुख्य चयन सूची एवं आरक्षित सूची जारी की जाएगी। अब हम बात करते हैं कट ऑफ की। कट ऑफ मार्क्स कितने रहे हैं? सबसे पहले हम बात करते हैं जनरल कैटेगरी की, और जनरल कैटेगरी में भी जनरल की जो कट ऑफ है वो दो सौ नौ दशमलव एक तीन रही है और इसकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो दस दस उन्नीस सौ छियासी, यानी कि इस नंबर पर एक से अधिक अभ्यर्थी है और जिसकी डेट ऑफ बर्थ दस दस उन्नीस सौ छियासी है वो अंतिम रूप से चयनित हुआ है। इसी तरह वुमेन्स में यदि देखें तो एक सौ तिरानवे दशमलव छः छः और विडो में कोई भी कैंडिडेट अवेलेबल नहीं था। पासिंग मार्क्स की या कहें कि जो चालीस प्रतिशत की जो बाध्यता थी उसके अंतर्गत कोई भी पात्र नहीं पाया गया। और डाइवर्स में एक सौ नब्बे दशमलव तीन एक। इसी प्रकार ई डब्ल्यू एस में जनरल और वुमेन्स की जो है एक सौ चौरासी दशमलव छः आठ कट ऑफ रही है और विडो और डाइवोर्स कैंडिडेट्स है वो अवेलेबल नहीं थे। और अब हम बात करें एससी की, एससी में जनरल और वीमेंस की जो कट ऑफ रही है वो है एक सौ उनसठ दशमलव जीरो तीन और विडो और डाइवोर्स कैंडिडेट अवेलेबल नहीं थे। एसटी में जनरल और वीमेंस की जो कट ऑफ रही है वो एक सौ चौंसठ दशमलव पाँच पाँच, विडो और डाइवोर्स कैंडिडेट इसमें भी अवेलेबल नहीं थे। ओबीसी में जनरल और वीमेंस की जो कट ऑफ रही है वो एक सौ इक्यासी दशमलव नौ दो और इसमें भी विडो और डाइवोर्स कैंडिडेट्स हैं वो अवेलेबल नहीं थे। इसी प्रकार एमबीसी की जो जनरल की कट ऑफ है वो है एक सौ अट्ठासी दशमलव आठ आठ, इसमें वीमेंस, विडो और डाइवोर्स कैंडिडेट्स अवेलेबल नहीं थे। तो ये कैंडिडेट्स अवेलेबल नहीं होने का जो मुख्य कारण है वो है चालीस प्रतिशत की बाध्यता, और चालीस प्रतिशत की बाध्यता के कारण ही अब जो कैंडिडेट्स हैं वो अवेलेबल नहीं हो रहे हैं इन कैटेगरीज में। पहले बाध्यता नहीं होने के कारण अगर माइनस में भी आता था तब भी वह सेलेक्ट मान लिया जाता था, लेकिन अब शर्त ये रखी गई है कि चालीस प्रतिशत अंक उसे प्राप्त करना आवश्यक है। और इसी कारण बहुत सारी कैटेगरीज के अंदर है वो, जैसे कि विमेंस, विडो और डाइवोर्स में ये जो केस है वो देखने को मिलता है। हालाँकि जो पॉलिटिकल साइंस का जो रिजल्ट जारी किया गया है दो गुना में, उन दो गुना के जो तेरह सौ तिरासी अभ्यर्थी है उन अभ्यर्थियों में जो यहाँ कट ऑफ दी गई है उन अभ्यर्थियों का चयन हुआ गया है हुआ है और जो नॉट अवेलेबल में है यानी कि वो चालीस प्रतिशत की बाध्यता के दायरे में नहीं आए, इस कारण से वे कैंडिडेट्स हैं वो इस कैटेगरी के अवेलेबल नहीं हो पाए हैं। और चालीस प्रतिशत नहीं ला पाना यह उनकी सबसे बड़ी जो इस कैटेगरी का अवेलेबल कैंडिडेट्स का अवेलेबल नहीं होना माना गया है, उसकी बाध्यता है या कहें कि जो उसकी पहली शर्त थी चालीस प्रतिशत वो नहीं लाना है, इसका मुख्य कारण। और दूसरी बात यह है कि जो कट ऑफ है इस बार बहुत ज़्यादा डाउन गई है, दो सौ नौ दशमलव एक तीन गई है जनरल की, और ये बहुत ज़्यादा डाउन है और इसका जो मुख्य कारण है वो चालीस प्रतिशत का रहा है। और दूसरा बात करें तो पेपर है वो कॉन्स्टिट्यूशन बेस्ड न होकर के पेपर का जो आधार है वो सैद्धांतिक जो थ्योरी का पोर्शन है उससे प्रश्न पूछा जाना है। तो कट ऑफ है बहुत ज़्यादा कम रही है और 40 प्रतिशत इस बार बहुत योगदान दे रहा है। और यदि हम एक्स सर्विसमैन की बात करें तो एक सौ चवालीस दशमलव तीन दो रही है। और यहाँ डी एच एच यानी कि ये जो पी एच वाली कैटेगरीज है इसमें कुछ कैटेगरीज में अवेलेबल नहीं भी है। और इस तरह से यदि हम एन ए का मतलब यहाँ पर स्पष्ट किया गया है कि candidate not available due to minimum qualifying marks as per service rules, तो ये कारण है नॉट अवेलेबल का। तो ये था राजनीति विज्ञान विषय का परिणाम। और इसमें जो मुख्य बात यह है कि इसमें जो कट ऑफ कम रहने का रीज़न है वो है फोर्टी परसेंट या कहें कि मिनिमम क्वालिफिकेशन मार्क्स का नहीं ले आना, यह मुख्य कारण रहा है। इसी तरह जो बड़े रिजल्ट हैं वो बहुत ज़्यादा प्रभावित होंगे, उनकी जो कट ऑफ है वो ज़्यादा डाउन रहेगी। और जैसे हिंदी विषय है, हिंदी विषय के अलावा ज्योग्राफी है और इतिहास है, ये कुछ बड़े विषय हैं जिनमें कट ऑफ है वो अंदाज़ा जो लगाया गया है उससे भी काफ़ी कम जा सकती है। और उसका कारण है मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है वो अभ्यर्थियों के द्वारा नहीं ला पाना। धन्यवाद, जय हिंद।